कुछ दिन पहले एक प्यारी सी बच्ची का भी और कुछ दिन पहले ही एक प्यारे से बच्चे का भी कमेंट आया था कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट को पढ़ा दीजिए, आपका पॉल्यूशन में पढ़ाया हुआ सारी चीज़ें हमें समझ में आ गई है, ये भी बता देंगे तो हमारा लीला पार हो जाएगी, हमारी हाँ, कह सकते हैं ज़िंदगी सफल हो जाएगी। और का ही बताएँ। तो आइए देख लेते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट जब ये वर्ड आया है, इसका हिंदी में मतलब होता है सतत विकास या कह सकते हैं टिकाऊ विकास, ठीक है। ऐसा विकास नहीं कि दो साल में ढल जाए, टिकाऊ सतत विकास, कंटिन्यूअस कह सकते हैं डेवलपमेंट एक तरीके से, ये भी मतलब हो जाएगा। इसको पहले तो समझिए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट जब ये वर्ड आता है तो लोग इसको सिर्फ इन्वायरमेंट से कनेक्ट करके या उसी से जोड़ के देखते हैं, ठीक है, जबकि इसमें ऐसा है नहीं। इन्वायरमेंट भी उसी के अंतर्गत आता है, ये ज़रूर है, लेकिन सिर्फ इन्वायरमेंट है ऐसा नहीं है। इसके अंतर्गत हम दो चीज़ों को मेनली देखते हैं कि एक तो ह्यूमन का डेवलपमेंट हो, दूसरा इन्वायरमेंट के ऊपर हार्मफुल इफेक्ट किए बिना ह्यूमन का डेवलपमेंट हो। बात समझ में आ रही है? यानी कि दो चीज़ों के ऊपर ध्यान दिया जा रहा है, एक तो ह्यूमन के ऊपर, दूसरा एनवायरनमेंट के ऊपर, ठीक है। अब जरा डेफिनेशन समझाते हैं, डेफिनेशन समझते ही पहले समझ में आ जाएगा। डेफिनेशन से पहले थोड़ी इसकी हिस्ट्री को समझिए कि ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ये वर्ड जो है, ये वर्ड हमें मिला कहाँ से, ठीक है। तो सबसे पहले बताया जाता है कि इस वर्ड का यूज 1969 में 33 अफ्रीकन कंट्रीज़ के द्वारा एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट साइन किया गया था, उसी में ये वर्ड पहली बार देखने को मिला था। और ये डॉक्यूमेंट आपके आई सी अरे आई यू सी एन के अंतर्गत में, उसके अंडर में ये प्रोसेस की गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे पहली बार ये वर्ड देखने को मिला था 1969, लेकिन अभी सिर्फ ये वर्ड हमको मिला था, अभी इसको डिफाइन नहीं किया गया कि इस वर्ड का मतलब क्या है, इसको किस तरीके से डिफाइन किया जाएगा, ये अभी नहीं समझ में आया था। इस वर्ड को डिफाइन किया गया था 1987 में एक ब्रुंटलैंड रिपोर्ट आई थी, उस रिपोर्ट में इसको अच्छे से डिफाइन किया गया था, वहाँ से हमें इसकी डेफिनेशन प्राप्त होती है, वो भी अभी समझेंगे। पहले आप समझिए कि 1983 में नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर थे, उनका नाम था ग्रो हार्लेम ब्रुंटलैंड, ठीक है। उनकी अध्यक्षता में एक कमीशन का गठन किया गया 1983 में, ठीक है। और उसी ब्रुंटलैंड कमीशन के द्वारा, यानी कि उसी ब्रुंटलैंड आयोग के द्वारा जो रिपोर्ट दी गई वही ब्रुंटलैंड रिपोर्ट के नाम से जानी जाती है, ठीक है। और उन्होंने बताया क्या था वो समझिए। ये थोड़ी प्रोसेस 1983 में इनको यूनाइटेड स्टेट के द्वारा पॉइंट आउट किया गया कि भैया आप इस चीज़ के अध्यक्ष हैं, अब आपको ये चीज़ देखनी है। फिर इन लोगों ने अच्छे से देखा ताखा, करीबन चार साल की रिसर्च के बाद 1987 में आके उन्होंने अपनी रिपोर्ट आपको मतलब सौंपी कि हाँ ये हमारी रिपोर्ट है, ये ये चीज़ हमको मिली। तो वो रिपोर्ट कहलाई आवर कॉमन फ्यूचर। उस रिपोर्ट को यानी कि उस ब्रुंटलैंड रिपोर्ट को आवर कॉमन फ्यूचर के नाम से जाना जाता है। उस रिपोर्ट का अगर कोई पूछे कि जो रिपोर्ट सबमिट की गई थी उसका नाम क्या था, तो या तो हम उसे ब्रुंटलैंड रिपोर्ट के नाम से जानते हैं और या तो हम उसे आवर कॉमन फ्यूचर रिपोर्ट के नाम से जानते हैं या इस नाम से जानते हैं। तो उन्होंने ये रिपोर्ट यूनाइटेड नेशन को अपना दे दी। उसी के अंतर्गत, उसी ब्रुंटलैंड रिपोर्ट के अंतर्गत ही आपकी Sustainable Development की ऑफिशियल डेफिनेशन पहली बार दी गई थी। उसी के अंतर्गत 1987 में ही सबसे पहली बार इसकी ऑफिशियल डेफिनेशन दी गई थी। अब ये सब पॉइंट उनके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जिनके यहाँ ऑप्शनल में पेपर होते हैं, वहाँ पे उनको बहुत ध्यान से देखना है कि कब उसकी डेफिनेशन मिली थी, कब उस वर्ड को यूज किया गया था। तो वर्ड 1967 में, न, मतलब 1969 में और डेफिनेशन 1987 में, ये चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। वहाँ से हमें ये Sustainable Development का कॉन्सेप्ट मिली। सीधी सी बात है, अब हम समझ चुके हैं, ज़्यादा इसके ऊपर बकवास नहीं करेंगे। बाद में इस रिपोर्ट की ही वजह से Sustainable Development वर्ड जैसे, मतलब टाइप के वर्ड जैसे चीज़ों की पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ी, वरना उससे पहले इस तरीके के वर्ड के बारे में लोग नहीं जानते थे। लेकिन जब ये आवर कॉमन फ्यूचर नाम की ये जो रिपोर्ट, अ, पब्लिश की गई, उसके बाद लोगों को ये सारी चीज़ों के बारे में पता चलना स्टार्ट हुआ। बाकी अब बात करते हैं कि Sustainable Development को हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, ये सीधी सी बात है। इतना तो मैंने आपको अब तक बता ही दिया है कि ये आप समझ लीजिए कि Sustainable Development के अंतर्गत सिर्फ और सिर्फ एनवायरनमेंट ही नहीं आता है, उसमें इंसान यानी कि ह्यूमन भी आता है। ह्यूमन और एनवायरनमेंट का जो एक मेंटेनेंस है, एक बैलेंस है, उसी को हम Sustainable Development के अंतर्गत देखते हैं। मैं आपको कई प्रकार की डेफिनेशन दे रहा हूँ, कई टाइप की डेफिनेशन दूंगा, जो भी आपको अच्छा लगे वो आप एक्सेप्ट कर लीजिएगा। और साथ ही साथ वो भी बताऊंगा कि उस रिपोर्ट में आवर कॉमन फ्यूचर जो रिपोर्ट थी, उस रिपोर्ट में Sustainable Development को किस तरीके से डिफाइन किया गया था, ये भी बताऊंगा। बाकी आपके ऊपर है कि आप उसे किस तरीके से याद रखते हैं या कौन सा वाला आपको डेफिनेशन पसंद आता है, उसे आप एक्सेप्ट करिएगा। अब आइए अपने डेफिनेशन के ऊपर।
आप इसे ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि economic development that may have benefit for current and future generation without harming the planet resources और बायोलॉजिकल ऑर्गेनिजम्स। यानी कि सीधी सी बात है कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो प्लेनेट के रिसोर्सेस हैं या जो बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म हैं उनको बिना हार्म पहुंचाए, बिना नुकसान पहुंचाए प्रेजेंट और फ्यूचर जनरेशन के लिए अगर हम बेनिफिट पहुंचा सकते हैं तो वो Sustainable Development के अंतर्गत आएगा। यानी कि ये मोटा-मोटा ये कहना चाह रहा है कि जो प्रेजेंट जनरेशन है जो और जो हमारी आने वाली जनरेशन है उसको हम एक तरीके से अच्छा एनवायरनमेंट दें और इंसान अपनी खुद की तरक्की भी करे, खुद का डेवलपमेंट भी करे, लेकिन साथ ही साथ जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेस हैं, जो हमारा इन्वायरमेंट है, उसको कम से कम ख़राब करके या बहुत कम ख़राब करके या इस तरीके से हम बिहेव करें कि इन्वायरमेंट के ऊपर भी बहुत कम प्रभाव पड़े, ताकि जो आने वाली हमारी पीढ़ी है उसको भी उन रिसोर्सेस के बारे में पता चले या वो जो रिसोर्सेस अपने प्योर फॉर्म में है उसी फॉर्म में उनको भी मिले। एग्जाम्पल के तौर पे आपको एक छोटी सी बात बता रहा हूँ, आप ऐसे ही समझ जाएंगे। तेल का यूज बहुत किया जा रहा है, आपको भी पता है पेट्रोल बहुत तेज़ी से ख़त्म किया जा रहा है, तो पूरी पॉसिबिलिटी है जो कि है ही कि दो तीन सौ साल बाद आपको वो तेल देखने को नहीं मिलेगी, उसकी कहानी ख़त्म हो जाएगी, इतनी तेज़ी से हम उसका यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि जो आने वाली जनरेशन होगी वो उस तेल से बिल्कुल ही वंचित रह जाएगी, उनको उस तेल के बारे में पता ही नहीं चलेगा। रीज़न ये है कि हमने उस नेचुरल रिसोर्सेज का इतना ज़्यादा दोहन कर दिया है, यानी कि इतना ज़्यादा यूज कर दिया है कि वो ख़त्म होने की कगार पर आ गया है। तो जो Sustainable Development है वो ये कहता है कि वो उन्हीं नेचुरल रिसोर्सेज को बताने मतलब बचाने की बात करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा ना खर्चा करिए, कम से कम खर्चा करिए। जो हमारा एनवायरनमेंट में गाड़ी चलने की वजह से बहुत तेज़ी से जो पॉल्यूशन फैल रहा है उसको कम करने की बात करता है। इसी वजह से और इंसान के तरक्की की भी बात करता है, यानी कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट की भी बात करता है। और इकोनॉमिक डेवलपमेंट करिए लेकिन हार्म को मतलब एनवायरनमेंट को बिना हार्म पहुंचाए करिए, यानी कि बिना वातावरण को परेशान किए, बिना उसको हानिकारक चीज़ें पहुंचाए आप अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट अगर कर रहे हैं तो वो Sustainable Development के अंतर्गत आएगा।
कोई बात नहीं, नहीं समझ में आएगा कोई बात नहीं, दूसरा एग्जाम्पल मतलब दूसरा डेफिनेशन आपको ज़रूर समझ में आएगा। देखिए दूसरा डेफिनेशन आपको बहुत क्लियरली समझ में आएगा। It was simply defined as a development that meets the needs of the present world without compromising the potential of the future. यानी कि सीधी सी बात है कि आप इसे सामान्य रूप से इस डेवलपमेंट को इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं कि जो फ्यूचर की पोटेंशियल से कंप्रोमाइज़ किए बिना जो प्रेजेंट जनरेशन है उसकी नीड को कंप्लीट करता है। यानी कि सिंपल सी बात कि जो Sustainable Development है वो प्रेजेंट की जो नीड है, जो आज के जनरेशन की नीड है, उनको भी कंप्लीट करता है, लेकिन जो फ्यूचर में आने वाली जनरेशन है उनके लिए भी चीज़ों को बचा कर रखता है ताकि उनको कॉम्प्रोमाइज़ न करना पड़े, कल को उनको वो चीज़ न प्राप्त हो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप इतना पॉल्यूशन फैला दीजिए, इतना पॉल्यूशन फैला दीजिए कि जो आने वाली जनरेशन हो वो खुली हवा में सांस भी ना ले पाए। तो आप क्या कर रहे हैं, आप अपने आने वाली जनरेशन को एक कंप्रोमाइजिंग एनवायरनमेंट दे रहे हैं, उनको इस चीज़ से कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा कि कैसे कैसे करके रहना पड़ेगा। तो यही चीज़ Sustainable Development नहीं चाहती है, वो चाहती है कि आपका भी डेवलपमेंट हो, आपकी भी नीड कंप्लीट हो, लेकिन जो आने वाली जनरेशन है उनको भी एक अच्छा एनवायरनमेंट आप दे के जाएँ। इसी वजह से ये बहुत एक, अ, सेंसिटिव टॉपिक है और एक बहुत अच्छा टॉपिक है, सोशल टॉपिक है आप कह सकते हैं। अब मैं आपको वो डेफिनेशन बताने जा रहा हूँ जो उस रिपोर्ट में था, और यही डेफिनेशन मेरा प्यारा है। मैं तो कहूँगा आप इसी डेफिनेशन को लेके चलिए, आप इसी तरीके से Sustainable Development को बहुत अच्छी तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। तो देखिए क्या कह रहा है, Sustainable Development is the development to meet the need of the present generation without compromising on the need of the future generation. सीधी सी बात कही गई है, एक लाइन में क्लियर हो जा रहा है। वो ये कह रहा है कि Sustainable Development फ्यूचर जनरेशन की नीड से कंप्रोमाइज किए बिना प्रेजेंट जनरेशन की नीड्स को कंप्लीट करने वाला डेवलपमेंट है। यानी कि सीधी सी बात है कि प्रेजेंट जनरेशन की जो नीड है उसको भी कंप्लीट करता है और फ्यूचर जनरेशन की नीड के साथ कंप्रोमाइज़ भी नहीं करता है, उनके लिए भी चीज़ों को बचा के रखता है कि कल को जो फ्यूचर जनरेशन आए वो भी इन सभी चीज़ों का यूज कर पाए। आप तेल को एकदम अंधाधुंध करके ख़त्म कर देंगे, आगे आने वाली पीढ़ी तेल के बारे में जानेगी ही नहीं, वो कहेगी कि तेल हुआ करता था, अब नहीं हुआ करता है। वैसे ही एक अच्छा एनवायरनमेंट हुआ करता था जब लोग खुली हवा में सांस लिया करते थे, आगे आने वाली जनरेशन हो सकता है खुली हवा में सांस ही ना ले पाए, क्योंकि हम लोग इतनी प्यार से पोल्यूशन फैलाने में लगे हुए हैं। एक जनरेशन ये जान ही नहीं पाएगी कि एक टाइम में साफ पानी ऐसे ही बहा करता था, अब तो बहता ही नहीं है, करिया पानी यानी कि नाले का पानी बह रहा है। बात समझ में आ रही है? यही सब चीज़ें उस Sustainable Development के अंतर्गत आती है कि कम से कम जो नेचर की प्योरिटी है, जो उसकी शुद्धता है, वही शुद्धता हम अपने आने वाली जनरेशन को दें। ऐसा नीच, ऐसा घटिया एनवायरनमेंट उनको ना दें कि उनको कभी उसके प्योरिटी के बारे में पता ही ना चले कि एक टाइम पे पानी बहुत साफ भी हुआ करता था, ये वाली हालत आ जाए। तो उम्मीद करता हूँ डेफिनेशन आपको समझ में आ गया होगा। कई सारी डेफिनेशन के लिंक मतलब, अ, मैंने वो दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं, आपको आसानी से पढ़ लीजिएगा, समझ में आ जाएगा। अब मैं आपको मोटा-मोटा बता दूं कि Sustainable Development क्या है। सीधी-सीधी बात यह है कि आप इस तरीके से कह सकते हैं कि देखिए, ह्यूमन का इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हो, लेकिन इन्वायरमेंट के साथ बिना कॉम्प्रोमाइज़ किए हुए, यानी कि आपका इन्वायरमेंट भी इस तरीके से ह्यूमन का इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है या अपना इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है कि एटमॉस्फेयर के साथ या एनवायरनमेंट के साथ भी कोई गलत काम ना हो, उसकी सेहत के साथ भी, उसकी हेल्थ के साथ भी बिना कॉम्प्रोमाइज़ किए आप अपना डेवलपमेंट करेंगे तो एक Sustainable Development के अंतर्गत आएगा। यानी कि ह्यूमन और आपके नेचर का जो बैलेंस है वही Sustainable Development है कि आप अपना भी डेवलपमेंट करें लेकिन पर्यावरण का ख्याल रखते हुए करें, तब ये जो चीज़ है, ये जो कॉन्सेप्ट है, वो Sustainable Development के अंतर्गत आएगा। अब हम आगे चलते हैं। अब जरा सी बात करते हैं कि Sustainable Development के गोल क्या थे। ठीक है, अब गोल को समझिए कि लक्ष्य क्या था जब इसको बनाया गया था। तो Sustainable Development के तीन चार ऐसे प्राइमरी गोल हैं, जो प्राथमिक गोल हैं, जो स्टार्टिंग में इन लक्ष्यों के ऊपर काम किया गया था, इन गोल्स के ऊपर काम किया गया था। पहला क्या है? पहला है to promote the kind of development that minimise environmental problems. यानी कि सीधी सी बात है, एक लक्ष्य तो यही था कि इस तरीके की डेवलपमेंट को प्रमोट करना जो कि इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम को कम कर सके।
यानी कि इस तरीके का डेवलपमेंट करना जिसकी वजह से एनवायरनमेंट को कम से कम प्रॉब्लम हो, कम से कम घाटा हो, इस तरीके की डेवलपमेंट को क्या करना है, प्रमोट करना है, ठीक है। दूसरा, minimise depletion of natural resources, यानी कि जो नेचुरल रिसोर्सेस हैं हमारे एनवायरनमेंट के, उनको कम से कम, उनके डिप्लेशन को मिनिमाइज करना, उनके दोहन को कम करना। यानी कि ऐसे समझिए, नेचुरल रिसोर्सेज के अंतर्गत सब कुछ आ गए, आपका नदी भी आ गया, पानी वाला पार्ट भी आ गया, आपके फॉरेस्ट भी आ गए। तो इनका कम से कम शोषण करना, इनका कम से कम डिप्लेशन करना। रीज़न ये है कि मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे आपको भी पता है कि बहुत तेज़ी से फॉरेस्ट की कटाई की जा रही है, ठीक है, और आप क्या कर रहे हैं, सारे पेड़ों का यूज आप ही कर लेंगे तो आपके आने वाली जनरेशन इन चीज़ों से क्या रह जाएगी, वंचित रह जाएगी। ऐसी कंडीशन में आपको भी पता है कि पेड़ों के कटने से हज़ार तरीके की प्रॉब्लम आती है, ह्यूमन हेल्थ के ऊपर भी आती है और जो हमारा क्लाइमेट है, जो हमारा मौसम है, उसके चेंजेस में भी आती है, ऑक्सीजन में प्रॉब्लम आने लगेगी, हज़ारों तरीके की चीज़ें होने लगती है। और जो इसके कटने की वजह से अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज़ होता है उसकी बात ही छोड़ दीजिए। तो ये सारी, और ऊपर से सॉइल इरोजन की प्रोसेस बढ़ती है, जंगल के कम होने की वजह से जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनके जो हैबिटाट हैं उसमें चेंजेस आ रहे हैं। मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं जब एक पेड़ कटता है, एक फॉरेस्ट की कहानी ख़त्म होती है। तो अगर आप सारे पेड़ों का यूज खुद ही कर लेंगे तो आप अपनी आने वाली जनरेशन के साथ अत्याचार करें, सीधी सी बात है भैया, सीधी सी बात है, आप अपनी आने वाली जनरेशन के साथ भयंकर वाला अत्याचार कर रहे हैं, क्योंकि आप सब बार जो भी प्रॉफिट है सारा प्रॉफिट आप ही बटोरना चाह रहे हैं और आने वाली जनरेशन के लिए कुछ छोड़ना ही नहीं चाह रहे हैं। उस हिसाब से हम लोग पेड़ों की कटाई कर रहे हैं और लगाना वगाना तो एक को नहीं है, कहाँ घंटा लगाने जा रहे हैं, पेड़ सेड़ कहाँ लगा के करेंगे, कहाँ जाए की है। तो बस वही वाली नेचर है ना, इस वजह से लगाते तो का पता कुछ ठीक हो लगता, बस काटे जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं, लगाना वगाना एक अक्षर नहीं। तीसरा इसका प्राइमरी गोल ये था कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो करिए लेकिन विदाउट हार्मिंग एनवायरनमेंट, बिना एनवायरनमेंट को हार्म पहुंचाए बिना अपना इकोनॉमिक डेवलपमेंट करिए। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपने कोई कंपनी बसाई, मान लीजिए कोई इंडस्ट्री आपने बसाई, ठीक है, ऐसी कंडीशन में आप वहाँ से धुआँ छोड़ दे रहे हैं, उस धुआँ को फ़िल्टर भी नहीं कर रहे हैं, वैसा ही गैसेस को बाहर छोड़ दे रहे हैं, केमिकल्स को वैसा ही पानी में बहा दे रहे हैं, ठीक है, गर्म पानी को बिना उसे ट्रीट किए, गंदे पानी को बिना ट्रीट किए ऐसे ही किसी भी जो आपके नेचुरल रिसोर्सेस है, यानी कि लेक हो गए या कोई तालाब वगैरह या कोई नदी वगैरह है, उसमें बहा दे रहे हैं। तो आप ये क्या कर रहे हैं, ये आप एनवायरनमेंट को हार्म पहुंचा रहे हैं।
इन्वायरमेंट के साथ बदसलूकी कर रहे हैं और इन्वायरमेंट आपसे बदला लेगी, लेकिन जब लेगी तो आप किसी लायक नहीं रह जाएँगे। बस इसी वजह से अभी भी लेती है, रह रह के लेती रहती है, लेकिन अभी वो दिख नहीं रहा है पूरी तरीके से। आप इसे और गंदा करेंगे फिर अपना विकराल रूप दिखाएगी, अच्छा वाला रूप दिखाएगी, तब बुद्धि बढ़िया से खुलवाएगी। तो Sustainable Development के अंदर यही चाह रहा था कि आप अपना इकोनॉमिक डेवलपमेंट करिए, लेकिन विदाउट हार्मिंग एनवायरनमेंट, यानी कि जो फैक्ट्री के अंदर से निकलने वाले धुआँ है उसको पहले फ़िल्टर करके तब बाहर छोड़िए, ताकि एनवायरनमेंट को कम से कम घाटा हो। जो केमिकल्स हैं उन केमिकल्स को पहले प्योरीफाई करिए पानी को, उसके बाद बाहर डालिए। जो गर्म पानी है पहले उसको जब तक वो अपने नॉर्मल टेम्परेचर पे ना आ जाए तब तक उसको बाहर ना बहाइए। गैसेस को भी फ़िल्टर करके ही बाहर करिए। तो इस तरीके की चीज़ें करके हम क्या कर रहे हैं, अपने इन्वायरमेंट को भी बचा रहे हैं और अपना इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी कर रहे हैं। तो यही चीज़ तो Sustainable Development चाहता है। तो यही सब क्या है, उसके प्राइमरी गोल्स हैं। इसके अलावा एक चीज़ और है, चौथा पॉइंट है आपका provide eco friendly method to present projects, यानी कि जो अभी फ़िलहाल के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके इको फ्रेंडली मेथड को प्रोवाइड कराना, यानी कि ऐसे मेथड को प्रोवाइड कराना जो इको फ्रेंडली हो, यानी कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो, उनकी वजह से इन्वायरमेंट को किसी भी प्रकार का घाटा न होता हो। जो आज में चल रहे प्रोजेक्ट हैं, प्रेजेंट प्रोजेक्ट हैं, एग्जाम्पल के तौर पे बिजली बनती है कोयला से, ठीक है। अब उस बिजली बनने के दौरान बहुत सारा पॉल्यूशन फैल रहा है, लेकिन अगर हम इस बिजली बनाने वाली प्रोसेस को थोड़ा बदल दें, विंड एनर्जी के थ्रू करें या तो हम सोलर एनर्जी के थ्रू ये बिजली करें, तो आप क्या करें, बिजली तो तब भी आप पा रहे हैं, लेकिन आपने जो तरीका अपनाया है वो इन्वायरमेंट से इको फ्रेंडली है, यानी कि आपकी बिजली भी मिल जा रही है और इन्वायरमेंट को किसी तरीके का घाटा भी नहीं हो रहा है। तो Sustainable Development यही कह रहा है कि इस तरीके के प्रोजेक्ट को डेवलप करिए कि वो इन्वायरमेंट से इको फ्रेंडली हो और आपको किसी प्रकार की चिंता भी ना हो, आपका डेवलपमेंट भी हो और इन्वायरमेंट भी हेल्दी बना रहे। तो ये सब क्या थे, उसके प्राइमरी गोल थे। इसके अलावा भी बहुत सारे उसके गोल्स थे, जैसे हंगर कम करना, एक अच्छी क्वालिटी का एजुकेशन देना, साफ पानी देना। आज भी बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ साफ पानी भी नसीब नहीं होता है। तो ये सब क्या है, ये सब उसी की रीजंस है। एक अच्छी क्वालिटी का एजुकेशन प्रोवाइड करना, जेंडर इक्वलिटी वाली जो चीज़ें हैं उनको, मतलब इस तरीके के बहुत सारे छोटे-छोटे और भी गोल्स हैं। ये जो मैंने बताए ये प्राइमरी गोल्स थे, ये इनका मेन उद्देश्य था कि पहले ये करिए, ठीक है।
बाकी अगली वीडियो में हम इसके आगे की चीज़ों को देखेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको एक बड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। ठीक है, वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, प्यारा सा कमेंट और ठीक है, टाटा बाय बाय।